Hello everyone of class tenth it's a fifth question of seven point one exercise इसमें चार दोस्त हैं कोई ए बी सी डी वो ऐसे बैठे हुए हैं। दो लड़कियाँ बात कर रही हैं चंपा और चमेली। चंपा चमेली से कहती है कि ए बी सी डी एक वर्ग जैसा लग रहा है स्क्वायर जैसा लग रहा है। क्या तुम ऐसा नहीं सोचती हो? तो हमसे कह रहा है कि आप चेक करो कि ये स्क्वायर है या नहीं है, कौन लड़की सही बोल रही है, कौन नहीं बोल रही है। चमेली कहती है नहीं है करके ना। तो ए के कोऑर्डिनेट बी के सी के और डी के हमने कोऑर्डिनेट लिखे है बुक में दे रखे हैं। अब हम क्या करेंगे डिस्टेंस फॉर्मूले से चारों साइड से निकालेंगे, क्योंकि स्क्वायर के चारों साइड्स क्या होनी चाहिए? इक्वल होनी चाहिए। एज वेल एज डायगनल भी इक्वल होते हैं स्क्वायर के डायगनल भी, क्योंकि अगर फोर साइड से इक्वल हुई तो वो रोम्बस भी हो सकता है ना, जिसकी फोर साइड से इक्वल होती है वो रोम्बस होता है, अगर डायगनल अलग अलग हो तो। और स्क्वायर में क्या कंडीशन होती है, फोर साइड से इक्वल होंगी और डायगनल भी इक्वल होंगे, तो हम ये निकालेंगे। हमने पहले ए बी के लिए देखा, देखो for A B X one Y one three four और B six seven X two Y two, ये लगाया। ए बी लगाया, ए बी के लिए formula X two minus X one whole square plus Y two minus Y one whole square का स्क्वायर रूट रख करके कैलकुलेट किया, रूट एटीन आया। इसी प्रकार से बी सी के लिए, बी सी के लिए X one Y one X two Y two लिख लिए, उसको कैलकुलेट किया। फिर सी के लिए देखिए, सी के लिए नाइन, फिर हमने क्या किया, सी डी, ये ना A B B C C D, C D calculate किया। सी डी के लिए X one Y one nine comma four है और एक्स टू वाई टू कितना है, सिक्स कॉमा वन। तो सी डी के लिए भी कैलकुलेट किया हमने, सी डी भी हमारा रूट एटीन आया। अभी तक ये तीन रूट एटीन रूट एटीन आ रहे हैं देखो। फिर हमने ए डी कैलकुलेट किया, ए डी, ए डी के लिए ए के कोऑर्डिनेट देखिए थ्री कॉमा फोर, ये एक्स वन वाई वन आ गया थ्री कॉमा फोर, और डी के कोऑर्डिनेट सिक्स कॉमा वन, तो एक्स टू वाई टू क्या आ गया सिक्स कॉमा वन। इसको भी रख करके कैलकुलेट किया, ये भी रूट एटीन आ रहा है। अब चार की चार भुजाएँ बराबर तो हमारी आ चुकी हैं इसमें, all four sides are equal, लेकिन ये रोम्बस भी तो हो सकता है। अब रोम्बस हो सकता है, ये रोम्बस है या स्क्वायर है, इसका पता लगाने के लिए हमको डायगोनल कैलकुलेट करने पड़ेंगे। डायगोनल एसी के लिए और बीडी के लिए कोऑर्डिनेट्स लिखिए, मैंने यहाँ बनाया है इसको देखिए। फॉर एसी, एसी के कोऑर्डिनेट लिखिए एक्स वन वाई वन और एक्स टू वाई टू। ये मैं आप कई बार बता चुका हूँ, आपको समझ में आ जाएगा कि कैसे लिखते हैं करके। पहले वाले कोऑर्डिनेट जो होते हैं पहले पॉइंट के वो एक्स वन वाई वन कहलाते हैं, दूसरे वाले के एक्स टू वाई टू कहलाते हैं। तो एसी के लिए ए के कोऑर्डिनेट एक्स वन और वाई वन कहलाए, सी के कोऑर्डिनेट एक्स एक्स टू और वाई टू कहलाए। फिर डिस्टेंस फॉर्मूला में रखा X two minus X one whole square plus Y two minus Y one whole square वाले में कैलकुलेट किया, ये सिक्स आ रहा था। फिर बी डी कैलकुलेट किया इसी प्रकार से। अब कैलकुलेशन तो सिंपल हुई ना, वो तो कर ही सकते हैं आप। X one Y one X two Y two लिखा पहले बी डी के लिए, फिर उसको कैलकुलेट किया B D X two minus X one whole square plus Y two minus Y one whole square calculate किया, ये भी सिक्स आ रहा है। तो इसके ऑल फोर साइड से इक्वल है और डायगोनल भी इक्वल आ रहे हैं, देखो ये भी सिक्स है और ये भी सिक्स है। तो क्या आ रहा है इसमें, so the given points are the vertices of a square, क्योंकि चार की चार भुजाएँ बराबर और डायगोनल भी इक्वल, तो ये क्या हो गया, ये स्क्वायर हो गया। तो ए बी सी डी एक स्क्वायर है, सो चंपा इज राइट, चंपा सही कह रही है, चमेली कह रही थी कि स्क्वायर नहीं है करके, तो चंपा सही कह रही है। इस तरीके से इसको आप बनाएँगे। आई होप आपकी समझ में आया होगा। ये सारे क्वेश्चन डिस्टेंस फॉर्मूले पे बेस्ड हैं, डिस्टेंस फॉर्मूले के हिसाब से ही आपको ये पूरी एक्सरसाइज मिलेगी। फिर इसके बाद आपको सेक्शन फॉर्मूला मिलेगा नेक्स्ट एक्सरसाइज में। चलिए नेक्स्ट वीडियो बनाते हैं अब।